Welcome to iStitching. आज की वीडियो में हम कुर्ती की साइड पर डोरी वाला डिज़ाइन बनाएंगे। देखिए बहुत ही सुंदर डोरी वाली डिज़ाइन लग रही है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं, कैसे बनाते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने ये कुर्ती का पूरा मार्किंग करके रखा है, वेस्ट का, हिप का, जैसे हम करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो हिप का मार्किंग लिया है वो हिप डिवाइड बाई फोर लिया है। तो अभी हमें उसके चार से पाँच इंच ऊपर एक मार्किंग लेना है और यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी हमने जो हिप का मार्किंग लिया हुआ है वहाँ पे हमें माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव या वन इंच करना है। देखिए यहाँ पे जो मार्किंग है वहाँ पे हमें ज़ीरो पॉइंट फाइव या वन इंच का माइनस करना है। अगर आप ज़ीरो पॉइंट फाइव का मार्क माइनस करेंगे तो एक इंच का गैप रहेगा और एक इंच का माइनस करोगे तो दो इंच का स्लिट के बीच में गैप रहेगा, वो आपके ऊपर है। और जो मार्किंग आया उसे आपको वेस्ट के ऊपर इस तरह से निशान को मिला लेना है। इस तरह से हम निशान को मिला लेंगे और जो हमारी जो चार इंच की जो लाइन थी वहाँ से हमें एक इंच का, देखिए यहाँ पे एक इंच का हमें सीम अलाउंस लेना है अभी, क्योंकि ये हमारी अभी नई हिप लाइन हो गई है। इस तरह से हम एक इंच का सीम अलाउंस लेंगे और अभी यहाँ से हमें पूरी लाइन नीचे तक ड्रॉ कर लेनी है हेम तक। तो अब ये हमारी नई कटिंग लाइन है, यहाँ से हमारा ड्रेस कट होगा। देखिए आप देख सकते हैं पहले की लाइन और अभी की लाइन में कितना एक इंच का डिफरेंस हो गया है। और इस लाइन को हम वेस्ट की लाइन के साथ इस तरह से मिला लेंगे। अभी ये हमारी जो नई लाइन है चार इंच वाली, वो हमारी न्यू स्लीट की लाइन है। वहाँ तक ही हमें अभी वहाँ तक ही हमें सिलना है और वहाँ से हमारा स्लीट अभी स्टार्ट होगा। तो अब हम कट कर लेते हैं। इस तरह से जो नई लाइन आई है वहाँ से अभी हमें कट करना है। देखिए इतना हमारा अभी कम ड्रेस कट होगा, पहले से हमारा कम कट होगा। देखिए पहले की लाइन और अभी की लाइन में कितना डिफरेंस है। और जो नई लाइन है चार इंच ऊपर वाली, वहाँ पे हमें अभी इस तरह से मार्किंग ले लेना है। अभी हमें इस लाइन तक ही स्टिच करना है। हमारी स्लिट यहाँ से अभी स्टार्ट होगी। तो देखिए जो नई लाइन हमें मिली है वहाँ तक मैंने पूरा ड्रेस सिल लिया है। और जो चाक फोल्ड करने हैं जहाँ से, वहाँ पे मैंने प्रेस लगा दी है, तो हमें क्रीज मिल गई है, तो हमें पता चले कि हमें कहाँ पे loops को लगाना है। तो देखिए यहाँ से हमारी स्लिट स्टार्ट होगी। तो यहाँ पे हमें एक एक इंच का डिफरेंस करके हुए पांच लूप लगानी है। आप छः भी लगा सकते हैं। तो हमें इस तरह से दोनों साइड पे पांच मार्किंग कर लेनी है, एक एक इंच का गैप छोड़ के। तो हम यहाँ पे पांच लूप लगाएंगे इस साइड पे और पांच लूप उस साइड पे लगाएंगे।
देखिए, हमें एक बात का यहाँ पे ध्यान रखना है कि हमारी जो मार्किंग है वो एकदम आमने सामने आनी चाहिए, नहीं तो जो हम लूप लगाएंगे वो थोड़ी सी ऊपर नीचे हो जाएगी। अब हम एक 1.5 इंच की एक पट्टी ली है। ये देखिए क्रॉस पट्टी नहीं है, उरेफ पट्टी नहीं है, स्ट्रेट है। देखिए इस तरह से इसकी हमें 10 प्लस 10 20 लूप बनानी है। तो इस तरह से एक बार, फिर दूसरी बार और फिर इस तरह से फोल्ड करके हम इसे स्टिच कर लेंगे। इससे हम लूप बनाएंगे। आप लूप बनाने के लिए डोरी का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इस तरह से स्ट्रेट पट्टी का यूज़ कर रही हूँ। अब हमें 3.5 इंच लेंथ की इस तरह से टोटल 20 loops को कट करना है। तो हम इस तरह से 20 loops कट कर लेंगे, 10 इस साइड पे और 10 उस दूसरी साइड पे। अब हमें यहाँ पे जहाँ पे हमारी क्रीज बनी हुई है प्रेस की, वहाँ पे जो मार्किंग है वहाँ पे इस तरह से डबल फोल्ड करनी है लूप को। और इस तरह से देखिए यहाँ पे जो ओपन साइड है वो बाहर की साइड पे रहेगी और जो क्लोज साइड है वो अंदर की साइड पे रहेगी। इस तरह से हमें राइट साइड के ऊपर, ये देखिए ड्रेस के राइट साइड के ऊपर हम स्टिच कर रहे हैं। तो हमें पांचों पांच जो हमने मार्किंग किया है वहाँ पे इस तरह से loops को लगा देनी है। बैक टैक करके लगाएंगे, एकदम अच्छे से इसे स्टिच करना है, ये बाद में निकल नहीं जानी चाहिए। तो देखिए इसी तरह से बैक टैक करके स्टार्ट करना है और बैक टैक करके ही एंड करेंगे। और इस तरह से मैं पांच एक साइड पे और जो पांच लूप है वो दूसरी साइड पे लगा दूंगी। और फिर इसी तरह से दूसरी साइड के ऊपर भी जो स्लिट है उसमें भी मैं दोनों साइड के ऊपर इस तरह से loops को लगा के पूरा ड्रेस रेडी करके आपको दिखाती हूँ। फिर आगे देखिए हमें क्या करना है। ये देखिए हमने दोनों साइड पे लगा ली है, ये देख सकते हैं आप, आमने सामने ये बराबर आ गई है। अब देखिए अंदर की साइड पे जो लूप बनी हुई है उसका जो ऊपर वाला नहीं, नहीं लेकिन नीचे वाला जो साइड है उसे हम थोड़ा सा रख के कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से जो नीचे की साइड की है एक्स्ट्रा पट्टी उसे हम थोड़ा सा सीम अलाउंस छोड़ के कट कर लेंगे, क्योंकि फिर जब फोल्ड करेंगे तो हमारी जो चाक पट्टी है, जो स्लीट है वो बहुत ही मोटी हो जाएगी। इसके लिए हम इसे पहले कट कर लेंगे और इसे अभी हमें स्टिच कर लेना है। देखिए इस तरह से हम इसे फिक्स कर लेंगे तो जब हम हमारी चाक की पट्टी जब फोल्ड करेंगे स्लीट की तो फोल्ड करने में एकदम आसानी होगी। तो इसे फिनिशिंग के साथ अगर हमें स्टिच करना है तो पहले इस तरह से हम इसे स्टिच कर लेंगे।
तो मैं सभी साइड के ऊपर इसे स्टिच कर लेती हूँ। तो ये देखिए एक्स्ट्रा जो भी होगा हमें कट कर लेना है। तो देखिए दोनों साइड पे मैंने स्टिच कर लिया है। अभी हमें चाक की पट्टी को फोल्ड करना है, जैसे हम फोल्ड करते हैं। देखिए इस तरह से हम फोल्ड करते हुए ऊपर आएंगे और यहाँ पे देखिए इस तरह से फिर इसे फोल्ड करना है, जिससे अंदर की साइड पे भी एकदम फिनिशिंग के साथ ये स्टिच हो जाएगा। देखिए इस तरह से हम इसे अंदर की साइड पे फोल्ड करेंगे। जितनी भी एक्स्ट्रा है वो अंदर की साइड पे फोल्ड करके इस तरह से हम चाक बना लेंगे जैसे हम बनाते हैं। लेकिन इस तरह से पूरी फिनिशिंग के साथ हमारी प्रोफेशनल वे से हमारा चाक पट्टी रेडी हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से हम यहाँ पे भी इसे स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से मैं दोनों साइड पे कर लेती हूँ। और अब देखिए अभी हमें डोरी बनानी है, तो मेरी कुर्ती बहुत ही लंबी है तो मैं बहुत ही लंबी डोरी बनाऊंगी। आप अपने हिसाब से लंबी या छोटी जैसे चाहे वैसी डोरी बना सकते हैं। ये देखिए हमारा अंदर की साइड से फिनिशिंग और ये बाहर की साइड से हमारा फिनिशिंग। देखिए अभी मैंने डोरी बनाई है, तो मैं फोल्ड में आपको दिखाती हूँ कितनी लंबी डोरी मैंने बनाई है। मैंने 33 इंच की फोल्डिंग में डोरी बनाई है क्योंकि मेरी कुर्ती बहुत ही लंबी है। तो इसे इस तरह से हमें सेफ्टी पिन में इस तरह से लगाना है और देखिए इस तरह से हमें लूप के अंदर डालना है। फिर इस साइड से, फिर सामने वाली साइड से डालेंगे, फिर एक छोड़ के देखिए एक छोड़ के दूसरे ऊपर वाले में हम डालेंगे इस तरह से। और इस तरह से हमें आमने सामने एक एक का गैप छोड़ते हुए डोरी को इस तरह से पास कर लेना है सारी लूप के अंदर से। और यहाँ से देखिए हमें अभी इस तरफ टर्न कर लेना है डोरी को दूसरी साइड पे। और जो हमने छोड़ी हुई थी लूप उसमें से हम पास करते हुए नीचे की साइड पे अभी आ जाएंगे इस तरह से। और आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर डिज़ाइनर हमारी साइड लूप वाली, साइड डोरी वाली कुर्ती रेडी हो गई है। अभी इसमें आपको लटकन बनाने हैं तो आपको जो मनपसंद हो लटकन वो आप बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से ये पहनने के बाद ऐसी दिखेगी। देखिए ये देखिए मैंने लटकन भी बना दिए हैं, ये देख सकते हैं आप। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए। Thank you for watching, keep watching.